Hey guys, welcome to my YouTube channel RoundRobin. आज के मैं इस वीडियो में Mindtree की तरफ से अपडेट लेके आया हूँ। Mindtree IMTS interview question discuss करूंगा। आपको बताऊंगा कल क्या क्वेश्चन आपसे इंटरव्यू में पूछे जाएंगे। कल इसकी इंटरव्यू है, आज इसकी रिटर्न हुई थी। सो अभी इसकी रिजल्ट अनाउंस नहीं हुई, लाइक आपको अभी मेल नहीं आई है, नाइट तक आपको मेल आएगी। एंड कुछ स्टूडेंट का कल इंटरव्यू होना है एंड कुछ स्टूडेंट को कल मेल आएगी तो उनका परसों इंटरव्यू होगा। सो कल से लाइक इंटरव्यू स्टार्ट हो जाएगी। सो किसी को आज मेल नहीं आए तो वो पैनिक नहीं करे, वो अपना पेशेंस रखे। सो मैं आपको बता दूं कि आज आपका जो रिटन टेस्ट था उसकी मैंने कल अपलोड कर दी थी वीडियो, क्या पूछे जाएंगे। सो सेम क्वेश्चन उसमें पूछे गया है। एक्चुअली राउंड 2 का सेम क्वेश्चन सेम पैटर्न पूछा गया है। सो कोई भी स्टूडेंट मेरा अगर वीडियो फॉलो किया होगा इंग्लिश स्किल टेस्ट वाली Mindtree की जो सेकेंड राउंड थी basically, so complete same question उसी वीडियो से आई है। सो एंड किसी ने अगर मिस कर दिया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। सो आप ऐसा मिस नहीं करें एंड आपका सिलेक्शन प्रोसेस बहुत हाई हो जाता है अगर आप ऐसा वीडियो पहले से अगर आप प्रिपेयर हो जाते हो जो क्वेश्चन पूछने वाले हैं। सो जिसने भी वो वीडियो फॉलो किया था उनको जरूर मेल आने वाली है, क्योंकि आपको उसमें 100% आप स्कोर करोगे तो ऑब्वियस है कि उसकी प्रायोरिटी सबसे ज़्यादा थी उस इंग्लिश प्रोफिशिएंसी टेस्ट की। उसमें अगर आप 100% स्कोर करते हो तो ऑब्वियस है कि आपको इंटरव्यू के लिए मेल नाइट तक आने वाली है जिसकी कल इंटरव्यू है। सो मैं इस वीडियो में एंड तक जरूर देखना, मैं सारे इंटरव्यू क्वेश्चन डिस्कस करूँगा। सो कल इसकी इंटरव्यू है। सो इसमें आपका 2 राउंड है। सो TR and HR है। अगर आप TR clear करते हो तो आपका नेक्स्ट डे फिर HR के लिए मेल आएगा। सो TR में मैं आपको बता दूं कि क्या आपसे पूछे जाएंगे। सो TR में बेसिकली आपसे फर्स्ट जो आपसे पूछा जाएगा वो इंट्रोडक्शन पूछा जाएगा। इंट्रोडक्शन में आपका ये लाइक टेक्निकल इंट्रोडक्शन होगा आपसे, लाइक आप कॉलेज में 4 साल क्या किया एंड आपके एकेडमिक्स कैसे थे एंड आप अपना प्रोजेक्ट इसमें मेंशन कर सकते हो। सो आपको इंट्रोडक्शन एक अच्छा देना है, गुड वे में एक टेक्निकल इंट्रोडक्शन देना है ताकि उनको पता चले कि आपकी एकेडमिक्स एंड आपके प्रोजेक्ट्स क्या है। Then यहाँ पे सबसे जो इंपॉर्टेंट होने वाला है वो नेटवर्किंग होने वाली है। सो यहाँ पे आपको आपके इंटरव्यू में लाइक 50 to 60% question networking से पूछे जाएंगे। सो प्लीज़ जिनका नेटवर्किंग अच्छा है उनके लिए केक वाक रहेगा, बट जिनका नेटवर्किंग अच्छा नहीं है प्लीज़ आप रिवाइज करें, क्योंकि नेटवर्किंग में कोई डेप्थ नॉलेज नहीं पूछा जाएगा। लाइक कुछ इंप्लीमेंटेशन करने के लिए नहीं दे देंगे वो, कुछ भी लाइक किसी भी OSI model में या फिर IP addressing में या कुछ भी, आपको लाइक जस्ट आपको बेसिक डेफिनेशन पूछेंगे ये लोग। सो इनका जो सबसे फेमस क्वेश्चन है लाइक फ्रिक्वेंटली सारे स्टूडेंट से पूछते हैं OSI model. So OSI model के जितने भी लेयर है आपको वो पता होना चाहिए, आपसे वो OSI model जरूर पूछेंगे। सो OSI model पे मैंने स्टार मार्क भी किया है, तो आप जरूर OSI model बहुत अच्छे से पढ़ के जाए। बस डेफिनेशन पढ़ ले एंड उसके एग्जांपल्स पढ़ ले, कहाँ यूज होते हैं। लाइक एप्लीकेशन लेयर है तो कहाँ, ट्रांसपोर्ट लेयर है तो कहाँ यूज होते हैं, लाइक उसकी एप्लीकेशन बस पढ़ ले एंड उसके डेफिनेशन पढ़ ले एंड उसके एग्जाम्पल देख ले।
सो बस बेसिक्स पढ़ ले। सो ज़्यादा वो नहीं पूछते। TCP/IP basics पूछेंगे, IP address क्या होता है बस डेफिनेशन पूछेंगे। स्विचेस के डेफिनेशन पूछ रहे थे लास्ट टाइम, राउटर के डेफिनेशन पूछ रहे थे, HTTP क्या होता है, सो जस्ट डेफिनेशन पूछ रहे थे, इसके फुल फॉर्म पूछते हैं। DNS के फुल फॉर्म पूछेंगे क्या होता है, डेफिनेशन पूछेंगे। Classes of network, yes, classes of network के रेंज क्या होते हैं वो पूछ लेते हैं। सो यहाँ पे 5 क्लासेस होते हैं, A B, class A, class B, class C. So उसके रेंज पूछ लेते हैं एंड कभी कभी ये भी पूछ लेते हैं कि क्लास ए कहाँ यूज होते हैं। सो ये सब बेसिक्स क्वेश्चन है, आपको गूगल पे इसका आंसर मिल जाएगा, तो प्लीज़ आप इसको फॉलो करें एंड ये सब आप पढ़ लेना। लाइक यहाँ पे आपको OSI model सारे स्टूडेंट से पूछे जाएंगे, ये तो फॉर श्योर है। And TCP, switches, router, HTTP, इसमें से आपसे 1-2 क्वेश्चन जरूर पूछे जाएंगे। सो इसका फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा है, 50% क्वेश्चन आपको नेटवर्किंग से पूछे जाएंगे। सो आपको इसमें स्ट्रॉन्ग करना है। सो आप जस्ट अभी 1 आवर आप पढ़ लोगे नेटवर्किंग तो आपका ये इंटरव्यू क्लियर हो जाएगा। मैं आपको उससे पहले एक बात बता दूं कि आपका जो इंटरव्यू है वो 20 to 25 minute चलने वाला है और इसका मैं लेवल बोलूँगा ईजी बोलूँगा। लाइक इसमें कुछ है नहीं, कोडिंग पूछेंगे नहीं वो आपसे, तो कोडिंग पूछेंगे नहीं, कोडिंग लिखना नहीं है ना लॉजिक बताना है, तो ईजी बोलूँगा। तो या सो एंड नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं प्रोजेक्ट। सो प्रोजेक्ट पूछते ही है, सो सबसे पूछते हैं, हम भी एक दो स्टूडेंट से नहीं पूछे लेकिन प्रोजेक्ट पूछेंगे। प्रोजेक्ट में आपका डिस्क्रिप्शन पूछेंगे, लाइक टाइटल क्या था, क्या करती है प्रोजेक्ट, आपका इसमें रोल क्या था, सो प्रोजेक्ट में आपका रोल क्या था। इंप्लीमेंटेशन नहीं पूछेंगे, लाइक आपने लाइक कुछ अगर किया है कोडिंग से रिलेटेड तो नहीं पूछते हैं, या फिर कोई इंप्लीमेंटेशन है तो ऐसा वो कुछ डीप में नहीं जाएंगे, बट आपको बोलेंगे डिस्क्रिप्शन बताओ एंड तुम्हारा रोल क्या था इसमें बताओ, तुमने अकेले किया या फिर ग्रुप में किया ये बताओ। एंड या सो नेक्स्ट क्वेश्चन जो आपका होगा लिनक्स यूनिक्स का मे बी डेफिनेशन पूछ दे, नहीं भी पूछे, बहुत कम लोग से पूछते हैं क्योंकि लिनक्स यूनिक्स मैं इसलिए मेंशन कर दिया हूँ क्योंकि आपको लिनक्स यूनिक्स पर ट्रेनिंग मिलने वाली है। आपका सिलेक्शन होता है तो आपका 2 मंथ का ट्रेनिंग है, तो आपको लिनक्स यूनिक्स भी उसमें बताया जाएगा। एंड क्लाउड पे भी आपको ट्रेनिंग मिलेगी, तो क्लाउड का मे बी डेफिनेशन आपसे पूछ दे तो आपको कम से कम 2 टर्म होते हैं क्लाउड में, लाइक जो अभी सबसे फेमस है, सबसे हाई चल रहा है, like AWS and Microsoft Azure, तो इसकी आपको पता होनी चाहिए करती क्या है एंड कैसे वर्क करती है। थोड़ा सा आप गो थ्रू हो जाना क्लाउड पे। वैसे ही रेयर है, बहुत कम चांस है मे बी क्वेश्चन पूछे। डेटाबेस से वो क्वेश्चन लाइक हाँ 50% स्टूडेंट से वो 1-2 क्वेश्चन डेटाबेस से पूछ सकते हैं, पूछते हैं, लाइक बेसिक्स पूछेंगे, ठीक है, एंड कुछ नहीं। एंड मे बी किसी 1-2 स्टूडेंट से, आप CS के स्टूडेंट हो तो मे बी आपसे पूछ दे कोई भी लैंग्वेज अगर तुमने पढ़ा है क्या, एंड कुछ भी बेसिक क्वेश्चन, लाइक अगर मान लो तुमने C++ बोला है तो उप्स में क्लास क्या होता है, ऑब्जेक्ट क्या होता है, जस्ट बेसिक पूछ सकते हैं। डेटा टाइप क्या होता है, वैसे I don't think वो पूछते नहीं है क्योंकि ये प्रोफाइल जो है आपका वो विदाउट कोडिंग ही है, टेक्निकल सपोर्ट का प्रोफाइल है, आपको यहाँ पे कुछ इम्प्लीमेंटेशन नहीं करना है। सो यही रहा आपका technical question. So overall basics पूछेंगे आपसे, इजी पूछेंगे। नेटवर्किंग का बस ध्यान रखना है, नेटवर्किंग से सारे क्वेश्चन होंगे, 60% क्वेश्चन आपका नेटवर्किंग से होगा। सो नेटवर्किंग जरूर आप रिवाइज कर लो और ये इतना ही क्वेश्चन आप कर लो। सो इससे मे बी 1-2 क्वेश्चन मे बी इससे कुछ बेसिक पूछ दे अलग, लेकिन आपके 80 to 90% networking question यहीं से आने वाले हैं।
Yes, so OSI model, TCP and switch router. So if you clear TR round then you will get mail for HR in next 1 to 3 days. So आप TR round clear करते हो तभी आपके HR round की मेल आएगी। सो आप लोग वेट करना, किसी को फर्स्ट डे आ जाती है तो आप लोग वेट करना, आपको नेक्स्ट 2-3 डेज में आ सकती है। HR round के मैं क्वेश्चन डिस्कस कर देता हूँ। तो HR round में आपका फर्स्ट इंट्रोडक्शन होगा। इंट्रोडक्शन आपका फैमिली बैकग्राउंड वो बोलेंगे मेंशन करने के लिए, सो आप फैमिली बैकग्राउंड उसमें मेंशन जरूर करना। सो आपके जो नेक्स्ट क्वेश्चन होंगे वाई Mindtree, Mindtree को क्यों चूज किए, एंड अबाउट Mindtree, तो Mindtree के बारे में आपको कुछ आना चाहिए, लाइक आप कुछ बोल सको, उसके CEO करने का फाउंडेड हुआ था लाइक that, and उसके हेड ऑफिस कहाँ है, ये सब। चैलेंजेस you faced, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये जरूर पूछेंगे आपसे कि आपने इंजीनियरिंग में क्या चैलेंजेस फेस किए। इंजीनियरिंग नहीं बोल के आपसे ये पूछ ले कि लास्ट 1 ईयर में आपने कुछ चैलेंजेस फेस किए क्या। सो आप इस क्वेश्चन को इग्नोर नहीं कर सकते, आप इग्नोर करोगे तो वो बोलेंगे नहीं फिर भी कुछ भी तो बताओ, छोटी सी चैलेंजेस ही कुछ भी तो आया होगा, तो आप इसके लिए ज़रूर प्रिपेयर कर लेना चैलेंजेस जो फेस्ड। फिर आपको बोलेंगे आपको 2 मंथ्स की ट्रेनिंग दी जाएगी, लाइक that नहीं भी बोल सकते बट बोलेंगे। पैन कार्ड तो पूछेंगे ही, रीलोकेशन का प्रॉब्लम तो नहीं है, लाइक आपको ऐसा बोलेंगे कि 2-3 इयर्स तक आपको सेम लोकेशन पर रखा जाएगा तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। वैसे स्टार्टिंग में आपका वर्क फ्रॉम होने वाला है, अप्रैल लास्ट वीक में आपका ज्वाइनिंग है, 25 अप्रैल मोस्ट प्रॉब्ली आपका ज्वाइनिंग होने वाला है। सो आपका ट्रेनिंग वर्क फ्रॉम होम होगा, उसके बाद भी वर्क फ्रॉम होना चाहिए कुछ दिन, फिर भी वो रीलोकेशन का पूछेंगे। बैकलॉग्स है या नहीं, सो बैकलॉग्स अगर आपके पास एक बैकलॉग है तो आप एलिजिबल हो, अगर आपके पास एक से ज़्यादा है तो यहाँ प्रॉब्लम आ सकती है। या सो ये सारे बेसिस क्वेश्चन पूछेंगे। नेक्स्ट आपसे पूछेंगे बॉन्ड है, बॉन्ड से कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। एंड फिर नेक्स्ट उनका फेमस क्वेश्चन लाइक सारे इंटरव्यू में पूछते ही, do you have any question, तो आप कुछ भी उनसे पूछ सकते हो, लाइक उनसे कोई इंटरव्यू क्वेश्चन मत पूछना, लाइक आप ट्रेनिंग के बारे में पूछ सकते हो एंड ज्वाइनिंग डेट, ये सब कुछ भी आपसे आपके कुछ रिलेटेड एकेडमिक्स की प्रॉब्लम है तो आप पूछ सकते हो, लाइक बैकलॉग वगैरह या फिर कुछ भी मार्कशीट से इशू, कुछ भी कोई डॉक्यूमेंट इशू, कुछ भी आप पूछ सकते हो। लाइक Mindtree किस टेक्नोलॉजी पर काम करता है, एक्चुअली ये भी आप पूछ सकते हो कि ये जो पोजीशन है IMTS role का, उस इसमें क्या कराया जाएंगे आपसे। वैसे इसके पे मैं डिटेल्स बताया था रिक्रूटमेंट वाले वीडियो में, क्या है ये IMTS role है, क्या ये पोजीशन है, क्या इसमें ग्रोथ है, क्या सैलरी है, सब कुछ मैंने बताया था। अगर आपको देखना है तो आप जरूर वो वीडियो फॉलो करना। सो यार that's it. सो यही सब है आपके बेसिक्स है। सो प्लीज़ इस वीडियो को जरूर शेयर करो एंड अच्छे से प्रिपेयर करो। I hope आप क्रैक करो इसे। So all the best, thank you.